क्या आप जानते हैं jagannath puri में आज भी jagannath जी के दर्शन करने के लिए देवी देवतागण आते हैं और उनके लिए एक विशेष द्वार भी बनाया गया है। इतना ही नहीं, इस मंदिर में अघोरी और तांत्रिक साधु भी jagannath जी के दर्शन करने आते हैं और उनके लिए भी एक अलग से द्वार की व्यवस्था है। जानना चाहते हैं? चलिए बताती हूँ। हरे कृष्णा। jagannath मंदिर अनेक रोचक रहस्यों से भरा हुआ है। इस मंदिर में चार द्वार हैं। पूर्व द्वार को सिंह द्वार कहा जाता है, उत्तर द्वार को हस्ती द्वार के नाम से जानते हैं, दक्षिण द्वार को अश्व द्वार कहते हैं और पश्चिम द्वार को व्याघ्र द्वार के नाम से जाना जाता है। अगर आप मंदिर में प्रवेश करते हैं तो मुख्य द्वार है सिंह द्वार। इस द्वार पर दोनों तरफ सिंह की विशाल मूर्तियां स्थापित की गई है। यहाँ सिंह रखने के पीछे का उद्देश्य है कि सिंह बल और धर्म का प्रतीक माना जाता है, इसलिए जो भगवत भक्ति की इच्छा रखते हैं और जो शुद्ध भक्ति के पथ पर चलने के इच्छुक भक्त हैं, वे सामान्य रूप से इसी द्वार से मंदिर में प्रवेश करते हैं। जब रथ यात्रा का समय होता है तो स्वयं jagannath जी भी इसी द्वार से आवागमन करते हैं। दूसरा द्वार है हस्ती द्वार, जो कि उत्तर दिशा में स्थित है। इस द्वार से नवक्लेवर के समय पर दारू लकड़ी को प्रवेश करवाया जाता है। ये द्वार मोक्ष और वैराग्य का प्रतिनिधित्व करता है। हालांकि इस द्वार पर आपको हाथी देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन जैसे ही आप इस द्वार से अंदर की ओर जाएंगे तो वहाँ कूर्म प्राचीर के द्वार पर दो विशालकाय हाथी नजर आते हैं। यही वो विशेष द्वार है जहाँ से देवी देवता भगवान jagannath के दर्शन हेतु इस मंदिर में प्रवेश करते हैं। तीसरा द्वार है दक्षिण दिशा में और इसका नाम है अश्व द्वार। सामान्य रूप से इस द्वार को दक्षिण द्वार के नाम से भी बुलाया जाता है। इस द्वार पर दो सैनिक घोड़ों पर सवार होकर खड़े हुए दिखाई पड़ते हैं। ऐसा कहा जाता है कि ये दो सैनिक स्वयं jagannath और बलदेव जी ही हैं, जो कि राजा पुरुषोत्तम देव की सहायता के लिए कांचीपुरम विजय के लिए गए थे। इस विशेष द्वार से आने की अनुमति राजा को और उनके राज परिवार को दी गई है, लेकिन रानियां अधिकतर सिंह द्वार से ही प्रवेश करती है। ये द्वार धन, संपत्ति और यश का प्रतिनिधित्व करता है। मेघनाद प्राचीर की दक्षिण ओर जाते हुए पेजा नाला या पेजा कुंड है। jagannath जी की रसोई में भोग बनाने के लिए जो पानी उपयोग में लिया जाता है वो बचने के बाद इसी नाले से बाहर आता है और इसी स्थान पर jagannath जी ने अपने प्रिय भक्त बंधु मोहंती को सुवर्ण थाल में अपना प्रसाद दिया था।
अगर ये कथा आपने नहीं सुनी है तो हमारे चैनल पर जाइए और इस मधुर कथा का आस्वादन कीजिए। और अंत में आता है पश्चिम दिशा में स्थित व्याघ्र द्वार। इस द्वार पर व्याघ्र की दो विशालकाय मूर्तियां स्थापित की गई है। ये द्वार भौतिक इच्छाओं का प्रतिनिधित्व करता है और इस द्वार से सामान्य रूप से तांत्रिक साधु, अघोरी बाबा और देवदासियां प्रवेश करती हैं। इन चार मुख्य द्वार के साथ साथ एक पांचवा द्वार भी है इस श्री मंदिर में और ये द्वार आनंद बाजार की ओर खुलता है। जब रथ यात्रा के समय jagannath जी स्नान मंडप में जाते हैं तो उस समय इसी द्वार का उपयोग किया जाता है। है ना ये रहस्यमय मंदिर? क्या इस श्री मंदिर के विभिन्न द्वारों के बारे में आपको पहले ये जानकारी थी? नहीं ना, आपके मित्रों को भी नहीं होगी। इसलिए अभी इस वीडियो को उनके साथ शेयर कीजिए ताकि jagannath जी के प्रति उनकी श्रद्धा और भक्ति में वृद्धि हो। और आपके अपने इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कीजिए और बेल आइकन भी दबाना मत भूलिएगा। वैदिक संस्कृति की महानता को जन जन तक पहुंचाना हम सबका नैतिक कर्तव्य है। jagannath जी के विषय में ऐसी प्रमाणभूत जानकारी निरंतर प्राप्त करने के लिए हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हम आपका आभार प्रकट करते हैं। हरे कृष्णा।